गुड मॉर्निंग आज मैं आप लोगों को ईवीएस में मिसिंग लेटर्स एंड आइडेंटिफाई कराऊंगी। यहाँ पर मैंने जो आपको डिफिकल्ट वर्ड कराया है वो सारे जितने चैप्टर्स से आपका इस बार सिलेबस में आ रहा है सारे में से मैंने कुछ वर्ड्स यहाँ दिया है आपको। तो यहाँ पर आपको जो वर्ड है इसमें आपको टू या वन लेटर्स मिसिंग है, तो यहाँ पर सही लेटर्स जो है वो फील करके आपको सही वर्ड बनाना है। ओके, तो यहाँ देखिए आपको नंबर वन में क्या है, नंबर वन में है S dash R O dash G. अब इसमें हम यहाँ कौन सा लेटर, टू लेटर्स आपको टू डैश है मतलब टू लेटर्स आपका मिसिंग है, तो यहाँ कौन सा लेटर हम लोग फिल करेंगे, यहाँ हम लोग करेंगे T, S T R O N G, strong. Strong means होता है मजबूत, स्ट्रॉन्ग मीन्स मजबूत। अब देखिए नंबर टू है आपको, नंबर टू में है S T dash E dash M. तो ये क्या है, ये है आपका, यहां पर भी टू लेटर्स मिसिंग है, तो ये है क्या, जब आपको लर्न होगा डिफिकल्ट वर्ड तभी आप सही बना सकते हैं। तो यहाँ है, अभी मैं आपको बता दे रही हूँ, इसको आप अच्छे से लर्न कर लेंगे। S T R E A M, stream. Stream का मतलब क्या होता है, स्ट्रीम का मतलब होता है एकदम पतली सी नदी। हम लोग नदी जो होता है उसको तो रिवर बोलते हैं, ये सारे लोग जानते हैं कि रिवर बोला जाता है, लेकिन स्ट्रीम बोलते हैं हम लोग एकदम पतली सी, एकदम पतली सी नदी जो है, जैसे नाला होता है उस तरह से नदी एकदम पतली सी गई हुई होती है और उसी को हम लोग बोलते हैं, जो एकदम पतली सी नदी होती है, नदी जैसी होती है, उसको हम लोग स्ट्रीम बोलते हैं। ओके, अब देखिए नंबर थ्री आपका है R dash V dash R. ये क्या है, ये, ये है आपका river, R I V E R, river. River means होता है नदी, ठीक है। अब देखिए यहाँ नंबर फोर है B R dash E dash E. यहाँ पे भी आपका टू लेटर्स मिसिंग है, तो यहाँ हम लोग क्या फिल करेंगे, क्या भरेंगे, टू लेटर्स आपका क्या होगा यहाँ, तो B R E E Z E, breeze. Breeze का मतलब होता है क्या, ब्रीज हम लोग बोलते हैं धीमी हवा को, मंद हवा जो चलती है, धीरे धीरे जो हम हवा चलती है, जो धीमी हवा चलती है, उसको हम लोग ब्रीज बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए नंबर फाइव है आपका F dash L T dash R. ये क्या है, यहां भी आप देख रहे हैं टू डैश है, मतलब टू लेटर्स मिसिंग है, तो यहां पर हम लोग फिल करेंगे F I L T E R, filter. Filter means होता है छानना। जैसे हम लोग पानी जो है, वाटर जो है वो फिल्टर करके पीते हैं, छान कर पीते हैं, तो फिल्टर का मतलब होता है छानना। ठीक है, अब देखिए नंबर सिक्स है आपका R O dash N dash. ये क्या है? तो यहां पर देखिए R O U N D, round. Round का मतलब होता है गोल, राउंड मीन्स गोल। ठीक है, अब देखिए नंबर सेवन है आपका S H A dash E, S H A dash E, ये क्या है? यहां पर आपको एक डैश है, मतलब आपका एक लेटर इसमें मिसिंग है। तो यहां पर S H A P E क्या हो गया? ये शेप। शेप का मतलब होता है आकार। ठीक है, अब देखिए नंबर एट है आपका S A dash T dash, यहाँ टू लेटर्स मिसिंग है, तो यहाँ हम लोग क्या भरेंगे? यहाँ देखिए S A L T Y, salty. Salty का मतलब होता है नमकीन। ठीक है, अब देखिए यहाँ है आपका नंबर नाइन। नंबर नाइन में क्या है? B R dash A T dash E, ये क्या है? ये है आपका B R E A T H E, breath. Breath का मतलब होता है सांस लेना, ब्रेथ मीन्स सांस लेना। नंबर टेन में देखिए क्या है? T dash I N K dash E, two letters missing है, तो यहाँ T W I N K L E क्या बन गया? ट्विंकल। ट्विंकल का मतलब होता है टिमटिमाहट। जैसे आप देखते हैं स्टार टिमटिमाते हैं, तो ट्विंकल का मतलब होता है टिमटिमाहट या टिमटिमाना। ठीक है, अब देखिए यहाँ है आपका आइडेंटिफाई। आइडेंटिफाई में आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको पिक्चर्स दिख रहे हैं, फाइव पिक्चर्स है, ये सारे का आपको नेम स्पेलिंग के साथ आपको राइट करना है। स्पेलिंग सही सही तो आपको जब लर्न होगा तभी तो आप ये सही लिख पाएंगे। तो यहाँ देखिए नंबर वन में क्या है, नंबर वन में है आपका वाटरमेलन। वाटरमेलन की स्पेलिंग क्या होती है, हम लोग यहाँ अभी राइट करेंगे वाटरमेलन। स्पेलिंग होती है W A T E R, water, M E L O N, melon, watermelon means तरबूज। अब देखिए यहाँ है आपका नंबर टू। नंबर टू में आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये सारे बच्चे पहचान रहे हैं, ये है बलून्स। ये क्या है? बलून्स है। बलून्स की स्पेलिंग क्या होगी, यहां पर हम लोग अभी राइट करेंगे B A L L O O N S balloons. ठीक है, अब देखिए यहाँ नंबर थ्री, नंबर थ्री में आपको क्या दिखाई दे रहा है? ये है स्वेटर। स्वेटर की स्पेलिंग क्या होती है? यहाँ हम लोग राइट करेंगे अभी S W E A T E R, sweater. ठीक है, अब देखिए यहाँ है आपका नंबर फोर। नंबर फोर में भी आप पहचान रहे हैं, ये सारे पिक्चर्स आप लोग पहचान रहे हैं, लेकिन आपको स्पेलिंग के साथ इसको लर्न करना है। ठीक है, तो ये है आपका जिब्रा। तो यहाँ पर हम लोग राइट करेंगे Z E B R A, zebra. ठीक है, अब देखिए नंबर फाइव है आपका। नंबर फाइव में आपका है, अ, ये आप सारे बच्चे पहचान रहे हैं, ये क्या है? ये है रैम्बो, रैम्बो। तो यहाँ पर हम लोग कैसे राइट करेंगे? Spelling R A I N, rain, B O W, bow, rainbow. ठीक है, तो ये हो गया आपका रेनबो का मतलब क्या होता है? इंद्रधनुष। अब देखिए ये सारे लोग जान गए कि ये क्या है आपका। यहाँ आज मैंने आपको ईवीएस में मिसिंग लेटर्स एंड आइडेंटिफाई कराया, ये आप अपने ईवीएस की कॉपी में राइट कीजिए एंड लर्न करेंगे। ठीक है, thank you.